इस वीडियो में हम double A Assistant Agriculture Officer जो कि उड़ीसा में एग्जाम हुआ था 18 दिसंबर को, तो उसके Question Paper को सॉल्व करेंगे। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है कुमार HITESH और आप देख रहे हैं HITESH AG। तो चलिए शुरू करते हैं। Question number one, downy mildew of bajra is caused by. जो डाउनी मिल्ड्यू है बाजरा का वो किसकी वजह से होता है? कैजुअल ऑर्गेनिज्म आपको बताना है। Sclerospora sorghi, Sclerospora sacchari, Sclerospora graminicola या पर्नोस्पोरा पैरासिटिका। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? Option number C, Sclerospora graminicola. काफ़ी बच्चों ने लगाया था स्क्लेरोस्पोरा सॉर्गी, तो ये हमारा किस में होता है? सॉर्गम में। ठीक है, सॉर्गम में जो हमारा डाउनी मिल्ड्यू होता है वो किसकी वजह से होता है? स्क्लेरोस्पोरा सॉर्गी की वजह से, और जो बाजरा में होता है वो ग्रामिनिकोला की वजह से होता है। Then question number second, loose smut of wheat is caused by. जो लूज स्मट डिसीज है वीट की वो किसकी वजह से होती है? वो सॉरी इज अ डिसीज, कैसी डिसीज है? इंटरनली सीड बॉर्न डिसीज है, एक्सटर्नली सीड बॉर्न डिसीज है, या बोथ ए एंड बी, या नॉट क्लियरली डिफाइंड। ठीक है, तो जो लूज स्मट डिसीज है वो हमारी कैसी है? इंटरनली सीड बॉर्न डिसीज है। और एक चीज़ और आपको याद रखना है कि ये हमारी सिंपल इंटरेस्ट डिसीज है। ठीक है, मीन सिंपल इंटरेस्ट या आप सकते हैं मोनोसाइक्लिक डिसीज है। काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता था कि जो लूज स्मट डिसीज है वो कैसी है, सिंपल इंटरेस्ट है या, या, या आपसे पूछा है पॉलीसाइक्लिक है या मोनोसाइक्लिक है। ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट है, सिंपल इंटरेस्ट, तो सिंपल इंटरेस्ट डिसीज है या आप मोनोसाइक्लिक डिसीज कह सकते हैं। Then question number third, Karnal bunt of wheat first time reported Karnal by Mitra. ठीक है, तो यहाँ से आपका क्वेश्चन देखिए, जो करनाल बंट ऑफ वीट है वो किसके द्वारा रिपोर्ट की गई थी? मित्रा के द्वारा। कब, कहाँ पर? करनाल में। ईयर पूछा है तो ईयर इसका क्या हो जाएगा? 1931। मीन्स ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा? Correct. Then question number four, in rust cycle the cycle cereal host is infected by. Rust cycle में जो सीरियल होस्ट है वो किसके द्वारा इन्फेक्ट होता है? ठीक है, यूरेडियोस्पोर्स के द्वारा होता है, एस्कियोस्पोर्स के द्वारा, टेलियोस्पोर्स या बेसिडियोस्पोर्स। ठीक है, तो रस्ट साइकिल में किसके द्वारा जो हमारा इन्फेक्टेड इन्फेक्शन होता है वो यूरेडियोस्पोर। अगर आपका स्मट साइकिल में पूछे, ठीक है, स्मट में तो वो किसके होता है? टेलियोस्पोर। ठीक, तो यहाँ पर ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? Correct. Then question number five, the rust of linseed and flax can be completely controlled by the spray of. कौन से केमिकल का स्प्रे करेंगे तो ताकि रस्ट ऑफ लिनसीड और फ्लैक्स है उसको कंप्लीटली कंट्रोल किया जा सके? बोरैक्स का, डाइथेन एम फोर्टी फाइव, वेटावेक्स या एग्रोसेन जी एन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? ए बोरैक्स। ठीक है, काफ़ी बच्चों ने किस पे लगाया था? विटावैक्स पर, तो वो गलत है, बोरैक्स का क्या हो जाएगा? Correct option. Then question number six, P wilt of pigeon pea is caused by. जो विल्ट है पीजन पी की वो किसकी वजह से होती है? फुसेरियम उदम, कैजुअल ऑर्गेनिज्म आपको बताना है, जिबलेरा इंडिका, राइजोपस नेग्रिकन्स या एस्पर्जिलस फ्लेवस। ठीक है, तो पीजन पी किसकी वजह से होता है? ये ये हमारा फुसेरियम उदम की वजह से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? Correct. Then question number seven, bunchy top of banana was first observed in. जो बंची टॉप ऑफ बनाना है वो सबसे पहले कहाँ पर ऑब्जर्व किया गया? पुणे में किया गया, रोम में, फिजी में या नन ऑफ दिस। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और अच्छा क्वेश्चन भी था, कहाँ पर? फिजी में। काफ़ी बार आप लोगों ने पढ़ा होगा कहाँ पर सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था, फिजी में। Then question number eight, mango malformation can be reduced by the spraying of. जो मैंगो मैलफॉर्मेशन है वो किसके द्वारा मतलब कौन से केमिकल या हार्मोन्स का यूज़ करके हम लोग इसको रिड्यूस कर सकते हैं? जी ए जबलरिक एसिड का आई बी ए, ठीक है, एन ए ए या ए बी ए, ठीक है। तो इसका हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, मीन्स कौन सा केमिकल का यूज़ करेंगे, तो N A naphthalene acetic acid, आपको कितना मात्रा में, 100 से 200 पी पी एम, ठीक है, इसके बीच में आप इस्तेमाल कीजिए तो आपका ये कंट्रोल कर सकता है। Then question number 9, the first identified bacterial disease of plant fire blight of apple was discovered by, जो पहली प्लांट वो बैक्टीरियल डिसीज थी फायर ब्लाइट ऑफ एप्पल, वो किसके द्वारा आइडेंटिफाइड की गई थी? एडोल्फ मेयर के द्वारा, ई एफ स्मिथ के द्वारा, एम के पटेल या टीजे बरेल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, TJ Burrell. Then question number 10, Panama disease of banana is caused by, ठीक है, जो पनामा डिसीज है इज प्रिवेंटेड बाय, किसके द्वारा, अ, मतलब उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, एक बार अगर हो गई तो कैसे उसको प्रिवेंट करेंगे, ठीक है। Spraying zinc carrier, spraying copper fungicide या application of lime to the soil या प्रोवाइडिंग एन एडिक्वेट इरिगेशन, ठीक है। तो कैसे हम लोग उसको प्रिवेंट करेंगे, by the application of lime in the soil, means option number आपका सी क्या हो जाएगा, correct. Then question number 11, pink wall bollworm is a serious pest of, देखिए बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, पिंक बॉलवॉर्म किसका सीरियस पेस्ट है, तो इसका कमेंट में आप लोग आंसर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। Then question number 12, following in example of BT transgenic cotton, कौन सा है इसमें बीटी ट्रांसजेनिक कॉटन का एग्जाम्पल है? जयधर, वरलक्ष्मी, वरलक्ष्मी या एन एच फोर्टी फोर या बॉलगार्ड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, Bollgard. Then question number 13, I P M heavily relies heavily on, जो आई पी एम है किस पर रिलाई करता जाता है, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर, total loss of crop, resistance pest या ससेप्टिबल पेस्ट, ठीक है। तो I P M relies heavily on the economic threshold level, means option number A यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, correct. Then question number 14, the noctuid borer on ragi is, ठीक है, नॉक्टेड जो बोरर है रागी पर वो कौन सा है, सेसेमिया इन्फ्रेंस, चिलोपार्टलस, चिलो सप्रेसलिस, सप्रेसलिस स्कर्पोफोगा निवेला, ठीक है। तो नॉक्टेड बोरर कौन सा हो जाएगा, Sesamia inferens, option number A क्या हो जाएगा, करेक्ट। फ्रेंड्स ये पेपर फर्स्ट का पार्ट फर्स्ट है जहां पर हमने 50 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। नेक्स्ट फिर हम 50 क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगले दिन, नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Then question number 15, the pest of which attack both in the field and storage of pulses is, ठीक है, कौन सा पेस्ट है जो कि दोनों जगह अटैक करता है, फील्ड में भी अटैक करता है और स्टोरेज में भी अटैक करता है। तो और करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, पल्स बीटल, ठीक है, पल्स बीटल हमारा दोनों जगह पर अटैक करता है। Then question number 16, grubs which feeds on the inner content of the seed in pulses belong to, जो ग्रब्स होते हैं जो कि inner content of the seed पर फीड करते हैं इनसाइड, वो किस को बिलोंग करते हैं, एफिस क्रैसिवोरा को, क्लैसोब्रुसस चाइनेंसिस, ठीक है, पल्स बीटल होता है, एग्रोटिस एप्साइलन या एसेरिया कैजेनी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्लैसोब्रुसस चाइनेंसिस, ठीक। Then question number 17, Erophidae mite belongs to family, जो इरोफिडी माइट है, ठीक है, वो किस फैमिली को बिलोंग करता है, ब्रुचेडी को, एफिडेडी को, इरोफिडी को, या नॉक्टिडी, ठीक है। तो ये किसको बिलोंग करता है? ऑप्शन नंबर सी इराफिडी, ठीक। देन ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे हो जाएगा correct. Then BT cabbage is developed against, जो बीटी कैबेज है वो किसके द्वारा, किसके अगेंस्ट डेवलप किया गया था, किस इंसेक्ट के अगेंस्ट? डायमंड बैक मोथ या कैबेज बटरफ्लाइज, एफिड या पेंटेड बग, ठीक है। तो किसके द्वारा? ऑप्शन नंबर ए आपके क्या हो जाएगा? डीबीएम, ठीक है, क्या हो जाएगा? DBM, diamond back moth. Then question number 19, Bacillus thuringiensis was discovered by, जो बैसिलस थुरिंजेंसिस है वो किसके द्वारा डिस्कवर्ड की गई थी? इशिविता के द्वारा, बर्लिनर के द्वारा, फ्लेचर के द्वारा या फ्रिश के द्वारा, ठीक है। तो सबसे पहले ये हमारा इशिविता के द्वारा डिस्कवर की गई, लेकिन उसको बाद में फिर उन्होंने किसने, बर्लिनर ने डिस्कवर्ड किया, रीडिस्कवरी किया 1911 में। पहला इशिविता ने किया था 1901 में। Then question number 20, juvenile hormone J E H is a terpene secreted by, जो जुवेनाइल हार्मोन है वो किसके द्वारा सिक्रेट होता है? कार्पोरा कार्डिका एलाटा या क्यूटिकल या एक्सेसरी ग्लैंड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी क्या हो जाएगा? कार्पोरा एलाटा। फ्रेंड्स इसका जो पीडीएफ है आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। जो भी हमारे एमसीक्यूज आते हैं, जो भी क्विजेज आते हैं उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चंस मिलते हैं एग्जाम में। Then question number 21, the third term third generation pesticide was given for, जो थर्ड जनरेशन पेस्टिसाइड है किसके लिए दिया गया? जुवेनाइल हार्मोन के लिए, माउंटिंग हार्मोन के लिए, ब्रेन या एंटी जुवेनाइल हार्मोन, ठीक है। तो थर्ड जनरेशन गिवन किसके लिए गया था? बहुत आसान क्वेश्चन भी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है इसका आंसर क्या होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। Then question number 22, silk gland is a modified part of labial gland and in origin, ठीक है। जो सिल्क ग्लैंड होते हैं वो मॉडिफाइड पार्ट होते हैं लेबियल ग्लैंड के, ठीक है, ये याद रखना है, इसके मॉडिफाइड पार्ट होते हैं लेबियल ग्लैंड के। अब वो कैसे हैं, हमारे एक्टोडर्मल ऑरिजिन में है, मेसोडर्मल है, एपिडर्मल है या एंडोडर्मल है, ठीक है। तो वो कैसे हैं, ectodermal in origin, means option number A आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, correct. Then question number 23, the process of killing pupa without changing the cocoon shell layer is known as, ठीक है, बिना शेल लेयर के चेंज करते हुए प्यूपा को आप किल करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, स्टिफलिंग कहते हैं, डेनियर कहते हैं, ड्यूपियन कहते हैं या हैचिंग, ठीक है। तो क्या कहते हैं, स्टिफलिंग। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, correct. Then question number 24, in honey bees the queen substances is secreted by, जो हनी बीज में क्वीन सब्सटेंस है वो किसके द्वारा सिक्रेट होता है, कौन से ग्लैंड के द्वारा, मैंडिबुलर ग्लैंड के द्वारा, एसिड ग्लैंड के द्वारा, फेंजियल ग्लैंड के द्वारा या वैक्स ग्लैंड के द्वारा। यहाँ पर काफ़ी बच्चों ने ऑप्शन सी लगाया था, लेकिन ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, मैंडिबुलर ग्लैंड के द्वारा जो क्वीन सब्सटेंस है वो सिक्रेट किया जाता है हनी बी द्वारा। Then question number thirty one, sorry twenty five, spreading decline of citrus is caused by, जो स्प्रेडिंग डिक्लाइन है सिट्रस का वो किसकी वजह से होता है, ठीक है, टाइलेंचस सेमी पेनिट्रेंस या रोडोफिलस सिट्रोफाइलस या सिसोनिमोइड सिट्री या सिसोनिमा सिवेला, ठीक है। तो ये एक नेमाटोडिक डिसीज है, आप कह सकते हैं, किसकी वजह से होती है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, correct, Tylenchus.
Then question number 26, cauliflower disease of strawberry is caused by, जो कॉलीफ्लावर डिसीज है स्ट्रॉबेरी की वो कैसी डिसीज है? नेमाटोडिक डिसीज है, बैक्टीरियल डिसीज है, या बोथ ए एंड बी दोनों हो सकती है, या अबायोटिक फैक्टर की वजह से होती है, ठीक है। तो ये हमारी बैक्टीरियल डिसीज है, मीन्स ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? Correct. Then question number 27, infection of banana plant by burrowing nematode Radopholus similis peridispores of the plant, the plant to infection of, ठीक है, किसकी वजह से? पेंटोनुलिया निग्रो निवोसा या फुसेरियम ऑक्सिस्पोरियम क्यूबिसेंस, सर्कोस्पोरा मुसेई या बनाना बंची टॉप वायरस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी क्या हो जाएगा यहाँ पर? Correct. Then question number 28, trap crop Meloidogyne species is, Meloidogyne species की जो ट्रैप क्रॉप है वो कौन सी है? सीरियल्स हैं, मिलेट्स हैं, मैरीगोल्ड हैं या ऑल ऑफ दीज, ठीक है। तो ट्रैप क्रॉप कौन सी है? मैरीगोल्ड हो गया, मस्टर्ड हो गया, ये सभी आपके क्या हैं? ट्रैप क्रॉप है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा यहाँ पर? Correct. Then question number 29, which of the following nematode attack above the ground plant part, कौन सा नेमाटोड है जो कि ग्राउंड के ऊपर पार्ट को अटैक करता है, ठीक है। एंगुइना ट्रिट्साई, एफिलेंकोइड्स या डाइटिलेंचस या ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो देखिए ये सभी क्या है, एक्टो, जैसे हमारा एंगुइना और डाइटिलेंचस, ये दोनों क्या है, एक्टोपैरासाइट भी है, एंडोपैरासाइट भी है, ठीक है। तो ये ऊपर भी अटैक करते, नीचे भी अटैक करते, दोनों जगह। तो ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा, C, sorry option number D all of the above आपका क्या हो जाएगा, correct option. Then question number 30, which of the following nematode is a ectoparasite, कौन सा नेमाटोड है जो कि एक्टोपैरासाइट है? रोडोफिलस, जिफिनेमा, ग्लोबोडोरा या मेलेडियोजाइन स्पीसीज, ठीक है। तो जिफिनेमा हमारा क्या हो जाएगा, option number B correct. Then question number 31, major pest of silk worm is, जो मेजर पेस्ट है सिल्क वॉर्म का वो कौन सा है? वेस्प है, यूजी फ्लाइज है या नाइसोलिम्फ है या ऑल ऑफ दीज, ठीक है, नाइसोफिलिस है या ऑल ऑफ दीज। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, यूजी फ्लाइज। फ्रेंड्स जो भी हमारे क्वेश्चन है यहाँ से एक ही क्वेश्चन से आपके 3 से 4 क्वेश्चन बन सकते हैं। तो जब हम कभी डिटेल में क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हम सभी ऑप्शन को भी डिस्कस करेंगे। अभी क्या है, सिर्फ आंसर जो भी हमारा है वो करेक्ट बता रहे हैं, बाकी बाद में हम इन्हीं क्वेश्चन को क्या करेंगे, कभी नेक्स्ट वीडियो में हम दोबारा से डिस्कस करेंगे। Then question number 32, the silk of silk worm is separate filament है, कॉन्टिन्यूअस फिलामेंट है, सेवरल फिलामेंट या डिस्क्रीट फिलामेंट, ठीक है। तो silk of silk worm is a continuous filament, option number B क्या हो जाएगा, correct. Then question number 33, which is correct, इसमें से कौन सा करेक्ट है, ठीक है, आपको साइंटिफिक नेम मैच करना है, ठीक है। तो तसर सिल्क वॉर्म का, ओक तसर का या मूंग रेशम का या ईरी रेशम का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, Antheraea mylitta, tasar silk worm. Then question number 34, rainfall intensity is generally higher on, जो रेनफॉल इंटेंसिटी होती है सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होती है, साउदर्न हेमिस्फीयर में होती है, या नियर द इक्वेटर या नन ऑफ दीज, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो रेनफॉल इंटेंसिटी होती है वो कहाँ पर होती है, near the equator, means option number C क्या हो जाएगा, correct. Then instrumentation screen is related to, जो इंस्ट्रूमेंटेशन स्क्रीन वो किससे रिलेट करती है, बैक्टीरियोलॉजी से, बायोटेक्नोलॉजी से, एग्रोमेट्रोलॉजी से या रिमोट सेंसिंग से, ठीक है। तो instrumentation screen agrometeorology means option number C क्या हो जाएगा, correct.
How many agroclimatic zones are categorised in India, कितने एग्रोक्लाइमेटिक जोन हैं, ठीक है, तो 15 एग्रोक्लाइमेटिक जोन है। Then question number 37, who is related to the classification of climate, इनमें से कौन है जो कि क्लाइमेट के क्लासिफिकेशन में इन्वॉल्व है, रिलेटेड है उनसे, डी कैंडोल, कॉपेन, ट्रोल या ऑल ऑफ दीज, ठीक है। तो कौन हो जाएँगे जिन्होंने जो कि रिलेट करते हैं क्लाइमेट के क्लासिफिकेशन से, तो सभी लोग क्या हैं, डी कैंडोल, सब लोगों ने अलग-अलग बेसिस पर क्लासीफाई किया है क्लाइमेट को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर क्या हो जाएगा, all of these. Then question number 38, the National Remote Sensing Agency is situated at, जो नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद में, ठीक है, ऑप्शन नंबर हैदराबाद में रिमोट सेंसिंग एजेंसी सिचुएटेड है। Then for ripening of rice temperature should lie between, ripening के लिए जो टेम्परेचर हो रहा वो किसके बीच में लाई होना चाहिए, तो 20 टू 25 डिग्री सेल्सियस क्या हो जाएगा आपका option number correct. Then question number 40, temperature required for proper grain filling in wheat, proper grain filling के लिए टेम्परेचर कितना चाहिए वीट में, तो कितना चाहिए 20 25, 20 टू 23 या 23 25 या 16 टू 20। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, 23 से 25 degree Celsius, 20 to 23 degree Celsius is best temperature for grain filling in wheat. Then question number 41, sap wood is rich in, जो सैप वुड है वो किसमें रिच होता है, स्टार्च में रिच होता है, सेलुलोज में, रेजिन्स में या गम्स में, ठीक है। Sap wood is rich in cellulose में, ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा करेक्ट। अप्रॉक्सीमेट या forty two, forty five to fifty percent आपका सेलुलोज पाया जाता है सैप वुड में, ठीक। Then question number 42, forest protected forest declared under the forest act of 1927, 1928, 1925 या 2001। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, 1927। Then question number 43, tyloses are present only in, ठीक है, टाइलोज किसमें प्रेजेंट होते हैं, हार्डवुड में होते हैं, सॉफ्टवुड में होते हैं, सेमी हार्डवुड में या ऑल ऑफ दीज। तो ये हमारा हार्डवुड में, ठीक है, जो टाइलोज होते हैं वो क्या करते हैं, सॉफ्टवुड को हार्डवुड में चेंज करने में हेल्प करते हैं, ठीक है, उसमें जो प्रेजेंट होते हैं टाइलोज की वजह से जो वुड होती है वो हार्ड हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए क्या हो जाएगा, correct. Then question number 44, red rust in eucalyptus is caused by, जो रेड रस्ट है यूकेलिप्टस में कोई इसकी वजह से होता है, बैक्टीरिया की वजह से होता है, एल्गी की वजह से होता है, वायरस की वजह से होता है या माइक्रोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है, ठीक है। तो रेड रस्ट किसकी वजह से होता है, एल्गी, मीन्स ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, एल्गी, ठीक है। तो फ्रेंड्स पीडीएफ के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप HITESH AG के नाम से सर्च कर लीजिएगा, ठीक है, HITESH AG इसके नाम से सर्च कर लीजिएगा तो आपको मिल जाएगा। एक दूसरा चैनल भी है HITESH AG डिस्कशन, जहां पर आप अपने क्वेश्चन भी डाल सकते हैं, जो भी आपको नहीं आ रहे हैं क्वेश्चन या आप कुछ भी पूछ सकते हैं, तो HITESH AG डिस्कशन उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं।
Then question number forty five, felling cycle of bamboo इस बम्बू का जो फेलिंग साइकिल होती है वो कितनी होती है? Three to four year, four to five year, five to six year या फाइव टू टेन ईयर, ठीक है। देखिए बहुत ज़्यादा करेक्ट आंसर नहीं मिल पाया इसका कितना होना चाहिए, क्योंकि कई बुक में आप रिसर्च पेपर पढ़ेंगे हर जगह अलग अलग है, लेकिन आप रिसर्च पेपर में देखेंगे मोस्टली तो वहाँ पर आपको थ्री से फोर ईयर दिया है, ठीक है। तो एग्जैक्ट आंसर इसका नहीं पता है, जो भी आंसर किया आएगा आप वहाँ से देख लीजिएगा, लेकिन अगर आप रिसर्च पेपर पढ़ेंगे तो वहाँ पर थ्री से फोर ईयर दिया है felling cycle of bamboo. Then question number forty six, rice, the inflorescence of rice is known as, ठीक है, राइस का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो क्या होता है? पेनिकल, स्पाइकलेट, ईयर या सिलिक्वा। तो सिलिक्वा किसका होता है? मस्टर्ड का हमारा होता है, ठीक है। पेनिकल ऑप्शन नंबर का क्या हो जाएगा? राइस का इन्फ्लोरेसेंस क्या कहलाता है? पेनिकल। ये जो भी स्पाइकलेट, ईयर, सिलिक्वा है, इनको हम डिटेल में कभी पढ़ेंगे या क्रॉप वाइज पढ़ेंगे, तो जैसे हम राइस में पढ़ लिए, ठीक है, तो क्रॉप वाइज पढ़ेंगे तो इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे ताकि यहाँ से आपके दो से तीन चार क्वेश्चन और एक्स्ट्रा बन सकते हैं। Then question number forty seven, the quiescent phase occurs in the early stage of plant growth of rice in, किसमें? बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट में, बैक्टीरियल लीफ स्ट्रीक में, टुंगरो वायरस या false smut. Option number A क्या हो जाएगा? बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, क्रिसेक, ठीक है। Then question number forty eight, wheat is originated in, ठीक है, क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, काफ़ी बच्चों ने साउथ ईस्टर्न एशिया, ठीक है, मैं उनसे पूछा तो साउथ ईस्टर्न एशिया लगा के आए, वरना मैं भी पहले गलती से साउथ ईस्टर्न एशिया ही लगा दिया था, लेकिन यहाँ पर क्या है? साउथ वेस्टर्न एशिया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है? साउथ वेस्टर्न एशिया होना चाहिए, तब आपका वीट का क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कि हर जगह क्या मिल रहा है आपको, सेंट्रल एशिया, यहाँ तक क्या हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। Then question number forty nine, first irrigation to the wheat crop was should be given at, जो फर्स्ट इरिगेशन है वीट क्रॉप की वो किस स्टेज पर देनी चाहिए? तो इजी क्वेश्चन है, सी आर आई स्टेज पर देनी चाहिए, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और लास्ट क्वेश्चन है, the inflorescence of sugar cane is known as, जो इन्फ्लोरेसेंस होगा शुगर केन का वो क्या कहलाता है? एरोइंग कहलाता है, पेनिकल कहलाता है, कैपिटुलम कहलाता है या रेसिमोस। तो फ्रेंड्स बहुत आसान क्वेश्चन है, कमेंट में बताना इसका आंसर क्या होगा। और ये पार्ट फर्स्ट था, हंड्रेड क्वेश्चन है पेपर फर्स्ट में, तो फिफ्टी क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में या कल या परसों में हम वो क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ।